Hello guys, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही कलरफुल और यूनिक snacks जो देखने में ही इतना प्यारा लग रहा है और खाने में तो और भी ज़्यादा मज़ेदार है। इसे हमने बिना किसी कलर को यूज़ करके बनाया है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। एकदम अलग तरीके का snacks है, तो आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये कलरफुल और यूनिक snacks. सबसे पहले हमने एक पैन में एक बंच पालक लिया है और उसको अच्छे से तीन से चार बार धो लिया है और अब इसे तीन से चार मिनट के लिए उबालेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं उबालना है, सिर्फ इसके सॉफ्ट होने तक ही हमें इसको उबालना है। और अब देखिए पालक को हमने उबाल लिया है और इसका सारा पानी हम अलग कर देंगे। पालक के पानी को हमको फेंकना नहीं है, इसी से हम आटे को तैयार करेंगे। और अब पालक को जार में डालेंगे और उसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसी के साथ हमने इसमें दो हरी मिर्च काट के डाल दी हैं। थोड़ा सा हरा धनिया भी इसी के साथ डाल देंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब इनका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमारा पालक का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब एक परात में हमने एक कटोरी आटा लिया है और इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी अजवाइन डाली है और उसमें दो चम्मच ऑयल डालकर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें पालक का पेस्ट डालेंगे थोड़ा थोड़ा। हमें इसको खाली पालक के पेस्ट से ही तैयार करना है, इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है बिल्कुल भी। अच्छे से आटे के साथ मिक्स करते हुए हमें आटे को तैयार करना है। एक साथ सारा पेस्ट नहीं डालेंगे, आटे के हिसाब से ही हम इसमें पेस्ट को डालेंगे। और आटे का हमें एक मीडियम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। और ये देखिए यहाँ पर हमारा पालक का आटा तैयार हो चुका है। अब इसे रेस्ट के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। और यहाँ पर हमने एक बीट रूट लिया है और उसको हम ग्रेट कर लेंगे और छान लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से हम इसको प्रेस करते जाएंगे और इसमें से रस निकलते जाएगा। इसी तरीके से हम सारा रस निकाल लेंगे। और देखिए यहाँ पर भी हमने एक कप आटा ले लिया है और उसमें हल्का सा नमक और अजवाइन डालकर मिक्स कर लिया है। दो चम्मच तेल डाला है, अच्छे से मिक्स कर लिया है देखिए इसको। और अब इसमें बीट रूट का जूस डालेंगे, ये देखिए, और अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसका भी एक मीडियम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेना है। और अब स्टफिंग तैयार कर लेंगे। इसके लिए हमने चार आलू लिए हैं, आलूओं को हमने बॉईल कर लिया है और इनको छीलकर हमने इस तरीके के पीसेस में कट कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे।
आधा चम्मच red chilli powder डालेंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डालेंगे, हल्का सा chaat Masala डालेंगे, एक हरी मिर्च डालेंगे, इसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। थोड़ा सा बारीक कटा प्याज डालेंगे और एक कटोरी हरा धनिया डालेंगे और अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अब सबसे पहले यहाँ हम एक सिंपल रोटी बना लेंगे। ये हमने सिंपल गेहूँ के आटे की रोटी बनाई है। एक रोटी के बराबर ही हमको इसको बना लेना है और ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला करना है। और अब इसी तरीके से एक हमने पालक के आटे की रोटी बनानी है। इसको भी हमें उसी रोटी की बराबर बनाना है जो हमने पहले रोटी बनाई है और ना ही इसको भी ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही पतला रखना है। और एक रोटी अब हमने बीट रूट के आटे की बनाई है, इसको भी हमें उसी रोटी के बराबर रखना है, बाकी की जो दो रोटियाँ हमने बनाई हैं। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने पालक की रोटी रखी है, इसके ऊपर से हमने सिंपल आटे की रोटी रखी है और फिर सबसे ऊपर से हमने बीट रूट के आटे की रोटी रखी है। अब ये देखिए इस तरीके से इनको हल्के हल्के प्रेस करते हुए हमें थोड़ा सा बेल लेना है ताकि ये तीनों रोटियाँ आपस में चिपक जाएं अच्छे से। और अब देखिए हमें एक साइड से इस तरीके से इनको रोल करते हुए लेकर आना है, फोल्ड करेंगे और ये देखिए इस तरीके से अच्छे से प्रेस करते हुए ताकि इसके अंदर एयर ना रहे, अच्छे से प्रेस करते हुए हम इसको रोल बना लेना है एक अच्छा सा, अच्छे से हाथों से प्रेस कर लेंगे। ये देखिए इसको अच्छे से हाथों से प्रेस कर लेना है बिल्कुल, ताकि अंदर इसमें एयर ना रहे। और अब एक चाकू लेंगे और इसके दोनों किनारे देखिए इस तरीके से निकाल देंगे दोनों साइड से। और अब रोल को हमको बराबर पार्टों में डिवाइड कर लेना है। ये देखिए ना हमने ज़्यादा मोटे रखे हैं और ना ही ज़्यादा पतले रखे हैं, इस तरीके से हमको इसको कट कर लेना है। और अब देखिए एक एक रोल को उठाएंगे और इस तरीके से हाथ से इसको सेट कर लेंगे, थोड़ा सा अपनी हथेलियों की हेल्प से इसको गोल कर लेंगे। और अब देखिए हर एक लोई से हमें एक पूरी के जैसा इसको बेल लेना है, इतना बड़ा एक पूरी जितनी बड़ी होती है उतना बड़ा ही हम इसको बेल लेंगे और बीच में स्टफिंग रख लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसको एक साइड से ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, हाफ फोल्ड हम इसको कर लेंगे और इसके किनारों को अच्छे से हम उंगलियों की हेल्प से दबा देंगे। ये देखिए अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और अब देखिए एक फोक लेंगे और उससे अच्छे से हम इसके किनारों को प्रेस करेंगे और इसमें एक अच्छा सा डिजाइन भी बनकर आ जाएगा और ये अच्छे से चिपक भी जाएंगे। और अब देखिए एक चाकू ले लेंगे, आप प्लास्टिक का चाकू भी ले सकते हैं। और इस तरीके से देखिए ये किनारों से थोड़ा-थोड़ा गैप में अंदर की साइड को इसको प्रेस करेंगे और ये हमारा बहुत ही अच्छा सा सुंदर सा डिजाइन बनकर तैयार हो जाएगा। एकदम फ्लावर शेप में ये हमारा डिजाइन बनकर कंप्लीट होगा। सेम इसी प्रोसेस से हमको सारे snacks बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं।
देखिए अच्छों से हम पहले उंगलियों से इसको प्रेस कर लेंगे ताकि ये अंदर की साइड से अच्छे से चिपक जाए। और अब फोक से हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। और अब चाकू की हेल्प से ये देखिए इस तरीके से हम इसको अंदर की साइड को ले जाएँगे और हमारा डिज़ाइन बनता हुआ चला जाएगा। और ये देखिए कितना सुंदर हमारा डिज़ाइन बनकर आ रहा है, एकदम यूनिक सा डिज़ाइन। बच्चे भी देखेंगे ना तो एकदम खुश हो जाएँगे। तो चलिए इसी तरीके से सारे डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेते हैं और यहाँ पर हमने सारे डिज़ाइन बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं। चलिए अब इनको फ्राई कर लेते हैं और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में ही। और यहाँ पर देखिए तेल गरम हो चुका है। अब इसमें एक एक करके सारे snacks को हम डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हम इनको फ्राई करेंगे। और ये देखिए थोड़ा गैप में ही हम इनको डालेंगे, एकदम एक दूसरे के ऊपर से नहीं डालेंगे, जिससे कि अच्छे से फ्राई हो जाए। और एक तरफ़ से सिकने के बाद अब इनको पलट देंगे और दूसरी तरफ़ से भी सिकने देंगे। हल्के हल्के इनको हमें ऐसे ही अलटते पलटते हुए फ्राई करना है और मीडियम फ्लेम पर ही हम इनको फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने से ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनेंगे, बहुत ही खस्ता बनेंगे। और देखिए इसी तरीके से हमें इन्हें फ्राई करना है। और अब ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं और अब इनको निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमने सारे snacks को फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज आप तक पहुँच सकें। Thank you.